नमस्कार friends, RS GYAN YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। जैसे कि आप देख रहे हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर Directorate General of Home Guards, Government of NCT of Delhi. जी हाँ, यहाँ पर होम गार्ड्स की जो वैकेंसी है आप देख सकते हैं। दिल्ली होम गार्ड्स एनरोलमेंट तेईस चौबीस, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट जो दस हजार दो सौ पचासी पोस्ट है फ्रेंड्स। और आवेदन आज स्टार्ट हो चुके हैं, चौबीस जनवरी दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट है और आज ही वीडियो आपके लिए बनाया रहा लेटेस्ट अपडेट के साथ। सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन के लिए क्या करना होगा, apply online. उससे पहले जो है आपकी हाइट एक पैंसठ मेल और एक बावन महिला कैंडिडेट के लिए। साइड में देख सकते हैं इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन, ये जो चल रहा है स्क्रॉलिंग, यहाँ से क्लिक करके आप रीड कर सकते हैं। और फोटो लेटेस्ट होनी चाहिए और थंब इंप्रेशन अपना जो है रेडी करके रखें, left thumb impression, signature white paper पर ब्लैक पेन से। रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को अब हम स्टार्ट करते हैं। उसके लिए आपको apply online पर क्लिक करना होगा, यहाँ आप देख सकते हैं। और इसका जो लिंक है साइट का आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बीस से पैंतालीस ईयर्स, यानी कि बीस साल से लेकर पैंतालीस साल तक का जो फॉर्म है आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ फॉर्म ओपन हो चुका है। रजिस्ट्रेशन पर्सनल डिटेल में सबसे पहले जो समझने की बात है वो टेंथ की मार्कशीट के अनुसार ही डिटेल्स फिल करिएगा। और यहाँ पर जो एलिजिबिलिटी है वो टेन प्लस टू है, यानी कि हाई स्कूल और इंटर भरना अनिवार्य है आपको, ठीक है। देखिए यहाँ पर सबसे पहले नाम, एप्लीकेंट्स नाम डाल दीजिए पूरा अपने टेंथ की मार्कशीट के अनुसार। ईमेल आईडी डाल दीजिएगा। फादर्स नेम है और यदि महिला है तो हस्बैंड नेम यहाँ लिख सकते हैं। कैटेगरी ओबीसी, एससी, एसटी जो भी है यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिएगा। जेंडर मेल फीमेल के साथ सेलेक्ट करिएगा। मोबाइल नंबर है, अब यहाँ मोबाइल नंबर रिलेशन आप हस्बैंड का डाल रहे हैं या अपने पिता का डाल रहे हैं, सेल्फ डाल रहे हैं, तो वो यहाँ पर रिलेशन लिख दीजिएगा, मोबाइल नंबर किस रिलेशन से आप लगा रहे हैं। आधार नंबर डालेंगे, उसके बाद एक्स सर्विस है तो यस, नहीं तो नो। ऐसे ex central arm police forces हैं, हैं तो यस, नहीं तो नो। और अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर फिल कर देंगे हाई स्कूल की मार्कशीट के अनुसार। As recorded in the school matric birth certificate. But यहाँ आपको टेंथ और ट्वेल्थ लगाना है तो टेंथ के हिसाब से डेट ऑफ बर्थ भरेंगे, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। यहाँ पर हमने हाइट लिख दिया है, आपका हाइट यदि एक पैंसठ तक है तो आप यहाँ लिख सकते हैं, अदरवाइज जितना भी हो उतना आप यहाँ लिखेंगे एक पैंसठ के ऊपर का। अब बात आती है एड्रेस का, तो यहाँ पर अपना एड्रेस को फिल कर दीजिएगा। और दिल्ली की भर्ती है और दिल्ली के कैंडिडेट ही इसमें फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर और कोई सिटी यहाँ पर ओपन नहीं हो रही है, केवल दिल्ली।
एड्रेस फिल करने के बाद आपको यहाँ name of proof of residence, इस बात का प्रूफ चाहिए कि आप दिल्ली के ही कैंडिडेट हो, तो उसके लिए इसमें से कोई एक आईडी प्रूफ आपको चूज करना होगा। वैलिड पासपोर्ट है, election commission photo ID card है, current and valid ration card है, वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस है, duly attested passbook, bank passbook of public sector, bank account having photograph with residential address in Delhi, certificate issued by competent authorized, uh, government authority issued by revenue department GNCT Delhi, जैसे कि आपका जात हो गया, मूल निवास हो गया, जात न लगाएं, मूल निवास यहाँ लगा दीजिएगा। ड्यूली अटेस्टेड पासबुक में अपनी बैंक पासबुक लगा सकते हैं। Certificate issue by revenue department, ठीक है, तो यहाँ अपना जो है जो आपका तहसील से जिला से जो इशू होता है सर्टिफिकेट, मूल निवास यहाँ लगा दीजिएगा। और सबसे बेस्ट जो है पासपोर्ट है, यहाँ पर election commission photo ID card है, राशन कार्ड है, ठीक है। इलेक्शन कमीशन का मतलब है वोटर कार्ड, राशन कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस, दो चार छः ऑप्शन है यहाँ पर, तो कोई इसमें से बेस्ट ऑप्शन जो आपको लग रहा है वो यहाँ पर आप चूज करिएगा। और उसके साथ साथ यहाँ पर जो है पासबुक या फिर जो भी ऑप्शन चूज कर रहे हो उसका नंबर डाल दीजिएगा। आप एक से अधिक जो आईडी प्रूफ है उनको चूज करके यहाँ फिल कर सकते हैं। यदि आपने एक से अधिक चूज किया तो ठीक दो ऑप्शन नीचे खुल जाएंगे, तो दोनों को आप बारी बारी से फिल कर सकते हैं। यदि आपके पास सिंगल है तो आप सिंगल यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। अब हम पहुंचे हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल्स पर, जहां पर आपको सब्जेक्ट ऑफ द एग्जामिनेशन, देखिए जो भी सब्जेक्ट आपका टेंथ में रहा है पूरा लिख दीजिएगा, ऐसे ही इंटर का लिख दीजिएगा। यदि ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन और भी कोई एजुकेशन क्वालिफिकेशन हो तो आप सभी को फिल कर सकते हैं, बट मैंडेटरी जो चिन्ह लगे हुए हैं एस्ट्रिक के आप देख सकते हैं, स्टार बोलिए या फिर एस्ट्रिक का चिन्ह बोलिए, मैंडेटरी फील्ड आप देख सकते हैं। दोनों को टेन प्लस टू भरना बेहद कंपलसरी, और यहाँ हमने फिल कर दिया है। पासिंग देख सकते हैं यहाँ पर, और परसेंटेज मार्क वगैरह फिल कर दिए हैं, ठीक है। उसके बाद बोनस मार्क्स क्लेम, यानी कि अधिमानी अर्हता, जैसे एनसीसी है या फिर होमगार्ड्स में आपने काम किया है, सिविल डिफेंस में काम किया है, सर्टिफिकेट ऑफ बेसिक और एडवांस कोर्स है आपके पास, और कम से कम थ्री इयर्स का एक्सपीरियंस है, तभी वैलिड होगा। आप देख पा रहे होंगे bonus marks will be awarded only for those candidate who have three years and above experience. जो भी आप बोनस मार्क्स क्लेम वाला ऑप्शन चूज करेंगे उसके लिए आप जो नोट दिया गया इसको रीड कर लीजिएगा, इसको ध्यान में रखते हुए अपना अपलोड करिएगा, सेलेक्ट कीजिएगा upload photo signature and documents. तो यहाँ पर photo signature thumb, left thumb impression, upload left hand thumb impression, photo of the candidate.
सिग्नेचर ऑफ द कैंडिडेट, ठीक है, photo, signature, thumb, left thumb impression. सावधानी से अच्छे से 200 डीपीआई पर प्रिंटर से स्कैन करिएगा ओरिजिनल क्वालिटी में और अपलोड कर दीजिएगा। जो साइज रहेगा वो देख सकते हैं 20 से 50 के बी फोटो और सिग्नेचर 10 से 50 के बी, थंब इंप्रेशन जो है 10 से 50 के बी हो जाएगा बड़े आराम से। माइक्रोसॉफ्ट पिक्चर मैंने जो क्रॉप कर लीजिए, फोटो साढ़े तीन साढ़े चार में पेंट के माध्यम से या फिर फोटोशॉप के माध्यम से बना लीजिए और अपलोड कर दीजिएगा। प्रीव्यू पर क्लिक करेंगे तुरंत प्रीव्यू हो जाएगा और प्रीव्यू को पूरा अच्छे से स्टेप बाय स्टेप हर कॉलम को चेक करते हुए सावधानी पूर्वक आपको सबमिट करना होगा, क्योंकि सबमिट करेंगे तभी आपका पेमेंट होगा और जब पेमेंट होगा तभी फॉर्म आपका एक्सेप्टेड माना जाएगा। अधूरा अपूर्ण आवेदन है तो वो रिजेक्ट होगा, इसलिए फॉर्म को पूरा कंप्लीट करें विद पेमेंट के साथ, विद फाइनल प्रिंट के साथ। तो यहाँ जो है फाइनल स्टेज पर हम पहुँच चुके हैं। प्रीव्यू किया, प्रीव्यू को अच्छे से चेक किया और कैप्चा को फिल किया और डिक्लेरेशन पर टिक किया। यदि अभी भी कोई समस्या लग रही हो तो एडिट एप्लीकेशन पर क्लिक करके संशोधन कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद फिर से आप यहीं पहुंचेंगे और फिर से प्रीव्यू को अच्छे से चेक करेंगे। उसके बाद सबमिट, सबमिट बटन जो रेड में दिख रहा है, व्हाइट से लिखा हुआ है, यहाँ पर अब आपको सबमिट करना होगा। और यहाँ देख सकते हैं fee payment status is pending, but अभी सबमिट ही नहीं हुआ तो फीस कहाँ से पे कटेगी। तो सबसे पहले सबमिट करिएगा, उसके बाद आप फीस पेमेंट करिएगा। तो चलिए सबमिट करते हैं फॉर्म को। तो जैसे सबमिट पर क्लिक किया है, बताया गया है कि एक बार सबमिट हो गया फिर आप किसी प्रकार से संशोधन नहीं कर सकते, इसलिए सावधानी से फॉर्म को चेक करें, उसके बाद ही फाइनल सबमिट करें। उसके बाद हमारे सामने ओटीपी की प्रॉब्लम्स आई और फिर से हम उसी पेज पर आ गए और हमने देखा यहाँ पर हमको जनरेट ओटीपी का ऑप्शन मिला, हमने उस पर क्लिक किया और हमारे मोबाइल पर ओटीपी आ चुका है। यदि नहीं आ रहा तो आप यहाँ से रीसेंड कर सकते हैं और ओटीपी को यहाँ डालना होगा, ईमेल या मोबाइल का ओटीपी यहाँ डालिएगा। डालने के बाद कैप्चा फिल करिएगा, डिक्लेरेशन पर फिर से टिक करिएगा और फिर से सबमिट करिएगा। अब आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। तो यहाँ दिल्ली होम गार्ड्स का रजिस्ट्रेशन जो सक्सेसफुल हो चुका है और हमारे देखिए पेमेंट रेफरेंस नंबर भी हमें यहाँ मिल गया है, डेट ऑफ बर्थ है और एप्लीकेशन स्टेटस इनकम्प्लीट है और डेट ऑफ अप्लाइंग जो 24 जनवरी 2024 है, ठीक है। और यहाँ आप देख सकते हैं एक्सेप्ट पर क्लिक करिएगा डिक्लेरेशन पर, उसके बाद पे नाउ का जो ऑप्शन है यहाँ पर क्लिक करिएगा और जो नेक्स्ट स्टेप पेमेंट का है उसे कंप्लीट करना होगा, तभी फॉर्म आपका एक्सेप्टेड माना जाएगा। एक से अधिक आवेदन ना करें, नहीं तो आपके सभी आवेदन निरस्त होने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है। प्लीज़ एक से अधिक आवेदन करेंगे तो नोटिफिकेशन को रीड करें, उसके बाद ही कोई एक्शन लीजिएगा। हम तो यही कहेंगे फर्स्ट एक ही ऑनलाइन करिए और वो भी सावधानी से करिए, जिससे कि आपको नेक्स्ट फ्यूचर में कोई समस्या नहीं होगी। तो चलिए अब हम जो है पे नाउ पर क्लिक करते हैं।
अगला स्टेप पेमेंट मोड का है और यहाँ पर देख सकते हैं DDO home guards and civil defence total amount जो हंड्रेड रुपीज़ है, आप क्रेडिट कार्ड है, यूपीआई है, स्कैन क्यूआर कोड, वॉलेट, किसी के भी माध्यम से आप जो है पेमेंट कर सकते हैं। तो हमने क्यूआर कोड पर ओपन किया और क्लिक किया, यहाँ पर क्यूआर कोड ओपन हो गया है और झट से अपने मोबाइल से किसी भी यूपीआई को ओपन करिए, स्कैनर चालू करिए और उसको स्कैन कर लीजिए। फटाफट अपने मोबाइल से पेमेंट कर दीजिएगा। सिस्टम लैपटॉप पर करेंगे तभी आप मोबाइल से कंप्यूटर पर स्कैन कर पाएंगे, तभी आप सक्सेसफुल पेमेंट कर पाएंगे। इस दौरान आप पेज को रिफ्रेश नहीं करेंगे, बैक नहीं करेंगे, किसी प्रकार से छेड़ेंगे नहीं जब तक पेमेंट आपका सक्सेसफुल हो नहीं जाता। यदि किसी प्रकार से पेमेंट फंस गया है, पेमेंट कट गया है और फिर से पेमेंट का ऑप्शन आ रहा है तो आप जो है चौबीस से अड़तालीस घंटे वेट करेंगे, दोबारा से लॉगिन करके चेक करेंगे, अपना अकाउंट चेक करेंगे, हेल्पलाइन ईमेल आईडी का यूज़ करेंगे और लास्ट डेट यदि नज़दीक आ रही है तो दोबारा पेमेंट करने के बारे में सोच सकते हैं। यदि टाइम है तो आप इंतजार ज़रूर करें और जो आपको ट्रिक बताई जा रही है उनको ज़रूर आजमाएं और प्रयास करें उसके लिए। देखिए payment pending होने की स्थिति में यहाँ देख सकते हैं to make the payment application fee, यहाँ से क्लिक करेंगे, अपना स्टेटस चेक करेंगे। यदि कट गया है और इनकम्प्लीट आ रहा है तो इंतजार कर लीजिएगा दो दिन का। View status submit application form यहाँ से चेक कर लीजिएगा, डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ से कर लीजिएगा। जहाँ से भी क्लिक करेंगे आप वो एक ही चीज़ वहाँ से निकल कर आएगी। ठीक है, जब पेमेंट कंप्लीट होगा तो प्रिंट भी आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पर चलो क्लिक कर लेते हैं डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म, बट अपने पहले मेक पेमेंट पर क्लिक कर लेते हैं और यहाँ पर मेड जो पेमेंट रेफरेंस नंबर है वो आपके मोबाइल पर या ईमेल पर आ गया होगा, तो उसको यहाँ पर लिख दीजिएगा। नहीं पता है तो फॉरगेट कर लीजिएगा। फॉरगेट करने के लिए सिंपल सा ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करिएगा और अपने email, mobile number, date of birth डालकर सबमिट करिएगा। आपको जो है आपका जो है रेफरेंस नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, जिसके माध्यम से आप अपना payment स्टेटस, प्रिंट स्टेटस या फिर दोबारा से पेमेंट करना चाहते हैं, फॉर्म इनकम्प्लीट है, क्या है, सब कुछ यहाँ से मालूम पड़ जाएगा आपको। ओके, तो चलिए लॉगिन करके देख लेते हैं एक बार। देखिए हमने payment स्टेटस या फिर स्टेटस या फिर डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म, सभी का लिंक एक ही है। जब आप लॉगिन करेंगे तो सीधा आपको ऐसा ही दिखेगा। ऐसा इसलिए दिखेगा क्योंकि आपका पेमेंट नहीं कटा होगा, तो यहाँ पर जो है इनकम्प्लीट दिखेगा और फिर से पेमेंट के लिए ऑप्शन आएगा। नीचे आप देख सकते हैं स्क्रॉल करके जो है पे का ऑप्शन यहाँ बना हुआ है। तो ऐसे में आपको थोड़ी प्रतीक्षा करनी चाहिए और लास्ट टाइम यदि नज़दीक है तो आप पेमेंट के लिए प्रयास कर सकते हैं, वो मजबूरी हो जाती है। यदि टाइम है, तीन चार दिन अभी बचे हुए हैं लास्ट डेट में, उससे पहले आप कर रहे हैं, स्टार्टिंग में कर रहे हैं, मिडिल में कर रहे हैं, आप आपका बहुत सारा समय है, तो दोबारा पेमेंट करने से बचिएगा। अकाउंट चेक कर लीजिएगा, लॉगिन करके स्टेटस चेक कर लीजिएगा, हेल्पलाइन ईमेल आईडी का यूज़ कर लीजिएगा। ठीक है, पेमेंट करते समय टाइम सेशन का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। यदि आप बार क्यूआर कोड से कर रहे हैं, debit code, debit card number से भी आप पेमेंट कर सकते हैं, बहुत सारे वहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं। तो जब आपका पेमेंट सक्सेसफुल कटेगा तो जब भी आप किसी तीन लिंक दिए गए वहाँ पर, पेमेंट का, स्टेटस का, डाउनलोड का, कहीं से भी आप जब लॉगिन करेंगे तो सीधा आपको फाइनल प्रिंट ही दिखेगा, दोबारा से पेमेंट के लिए ऑप्शन आपको नहीं दिखेगा। ठीक है, यदि दोबारा से पेमेंट का ऑप्शन आ रहा है इसका मतलब फॉर्म आपका अभी विद पेमेंट के साथ कंप्लीट नहीं हुआ। आप जिस भरोसे बना रहे हैं कि हमारा पेमेंट कट गया तो हमारा फॉर्म कंप्लीट ही हो जाएगा, नहीं, जब तक स्टेटस में आपका फाइनल प्रिंट आपको रिसीव नहीं हो जाता है और payment status आपका क्लियर नहीं हो जाता तब तक आप फॉर्म आपका एक्सेप्टेड नहीं होगा। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखिएगा। जब भी फॉर्म सक्सेसफुल हो जाता है विद पेमेंट के तो फिर पेमेंट का ऑप्शन नहीं आता है, फिर आपको फाइनल प्रिंट और फाइनल प्रिंट की रसीद ही मिलती है। इससे ये सिद्ध हो जाता है कि आपका फॉर्म जो है फाइनली बिल्कुल क्लियर डन है। और कोई भी समस्या लग रही है तो आप comment में comment ज़रूर लिखिएगा, और वीडियो यदि पसंद आया है तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।